दूस्तों आज फिलहाल यहाँ पर Redmi India के तरफ से काफी अच्छी good news निकल रिकाई है जो कि आज की इस वीडियो के साथ में share करूँगा वीडियो को लास तक दिखते रहेगा इसके साथ अगर आपने अवी तक यहार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अभी कि भी सब्सक्राइब बलीजेगा बागी दोस्तों मैं आप दो कि आज की जो best smartphone deals है वो मैंने आपके लिए सेलेक्ट कर दी है मैं पिक कर चुका हूँ 30 best smartphone deals जो की आपके लिए है तो यहाँ पर view product का option आ रहा होगा उस पर click करके जो भी deals आज की मैंने select की है वो आप अपने लिए यहाँ पर देख सकते हैं और अपने लिए एक काफी सस्ते में नया smartphone ले सकते हैं अब आप मैंसे जितने भी लोग आये होंगे उनके मन में ज़्यादर तर question यह आ रहा होगा और यह जो smartphone है इंडिया में भी launch होने के लिए 100% confirm कर दिये गया है अब यहाँ पर मैं आप को यह बता दूँ कि यह जो smartphone है वो काफी सारी certification site पर online certified हो रहे हैं और आज यहाँ पर Redmi Note 12 series के जो global variant है और जो Indian variant है वो फिलहाल यहाँ पर अपने model number के साथ में FCC certification site वगरा पर online certified हो गया है जिससे इनका जो launch है यहाँ पर confirm हो जाता है अब यहाँ पर Redmi Note 12, Redmi Note 12 Pro और Redmi Note 12 Pro Plus यह तीन variant आज फिलहाल यहाँ पर officially list हो गया है और यहाँ पर मैं आपको रहाँ कि global smartphone market में कहा जा रहा है कि यह जो smartphone वो अलग features के साथ में जाने वाले हैं और India में भी same वही variant आने वाले है अब यहाँ पर कुछ smartphone में कहा जा रहा है कि Dimensity 1080 का processor देखने को मिलने वाला है और कुछ variant में हमें Qualcomm Snapdragon 778G Plus का processor है वो यहाँ पर देखने को मिल जागा तो obviously अगर Pro variant को देखें तो मुझे तो लग रहा है कि इसमें Qualcomm Snapdragon 778G हो सकता है और जो Pro Plus variant होगा इसमें अगर Dimensity 1080 लाते हैं तो इसमें Dimensity 1080 हो सकता है तो यह जो variant है वो आज फिलहाल यहाँ पर launch होने के लिए confirm हो गए है और already यह जो smartphone है वो FCC पर certified हो गए है साथ दोस्तों एक चीज़ में आपको बता दूँ कि यह जो smartphone है वो Mi Y14 के साथ में officially launch होने वाले हैं बाकी आपका क्या opinion है इन smartphone के वारे में क्या आप Redmi Note 12 series के smartphone का वाकई में इंडिया में launch होने के लिए वेट करें या फिर नहीं कर रहे हैं अपना opinion हमें जरूर से comment box में comment करें के बताएगा और ये जो smartphone है और दोसों ये भी आपको बता दूँ कि ये जो smartphone है और लेडी कुछ टाइम पहले IMEI database पर भी online certified हो गए थे तो certification काफी सारी हो रही है December में या फिर January के first week में ये smartphone इंडिया में आ रहे है Amazon पे exclusively दोस्तों हमें अगर आप कोई वीडियो पसंद आई है तो एर वीडियो को लाइक करेगा इसके साथ अगर आपने अभी तक यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी कभी सब्सक्राइब करेजेगा